नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। मेरा नाम है अनिरुद्ध और इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करने वाला हूं रिगार्डिंग रिसेंट न्यूज़, जिसमें कि ये सामने आया है 2020-21 का जो वित्तीय वर्ष है उसमें सबसे ज़्यादा FPI Inflows असल में भारत के अंदर आए हैं। तो FPI इनफ्लो से हमारा मतलब है फॉरेन पोर्टफोलियो की जो इन्वेस्टमेंट है उसका सबसे बड़ा रेसिपिएंट अगर कोई देश रहा है तो वो बेसिकली भारत रहा है। बात करेंगे what is FPI, FPI FDI से किस तरीके से अलग होती है, एंड ऑल्सो यहाँ पर चर्चा करी जाएगी कि कौन से कौन से वो सेक्टर्स हैं जहाँ पर अधिकतर हमें फ्लो देखने को मिला है, एंड ऑल्सो कि भारत में ही इतना बड़ा इनफ्लो क्यों देखने को मिला है, उसके बारे में भी हम विशेष रूप से आपके साथ डिस्कशन करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। लेक्चर की पीडीएफ यदि आप लोग डाउनलोड करना चाहते हैं तो दिए गए Telegram Channel के ऊपर से कर सकते हैं, इसका नाम है अनिरुद्ध सर। ऑल्सो एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, कई सारे बच्चे हमसे पूछते रहते हैं कि सर हम अपने आप को टेस्ट कैसे कर सकते हैं। तो देखिए ये आपके सामने एक टेस्ट सीरीज़ है जो कि हमारी pathfinder के एक्सक्लूसिव टेस्ट सीरीज़ लॉन्च करी गई है। एवरी डे साढ़े बारह बजे आप इस टेस्ट सीरीज़ में हिस्सा ले सकते हैं। हफ्ते के छः दिन आपको अलग-अलग तरह के टेस्ट प्रोवाइड करवाए जाते हैं अलग-अलग तरह के सिलेबस में से, लेकिन इस टेस्ट सीरीज़ में हिस्सा लेने के लिए आपको एक अनलॉक कोड का इस्तेमाल करना होगा, that is ANIUPSC। इस कोड के माध्यम से ही आप इस टेस्ट सीरीज़ को लॉक अनलॉक कर पाएंगे और उसके बाद जो लोग यहाँ पे विजेता होंगे उनको टॉप टेन विजेताओं को यहाँ पर काफ़ी सारे अच्छे अवार्ड्स भी पेश किए जाएंगे फ्रॉम Unacademy, राइट। तो देखिए सबसे पहले तो समझ लीजिए FDI और FPI में फ़र्क क्या होता है। FDI जो है ये एक ऐसी इन्वेस्टमेंट है जो कि फॉरेन कंपनी करती है in an already existing company of other nation, यानी कि एक मान लीजिए यूएसए की कोई कंपनी है, उसको इंडिया की कोई कंपनी अच्छी लग रही है तो वो वाली कंपनी यूएसए वाली कंपनी इंडिया की उस कंपनी में आके निवेश कर देगी, ठीक है। वो डायरेक्टली जब उसको निवेश करेगी तो वहाँ पर उस कंपनी में उसका कुछ ना कुछ हिस्सा तो होगा ही, यानी कि ओनरशिप तो होगी ही, लेकिन कुछ ना कुछ मैनेजरियल रोल भी वो वाली कंपनी इस कंपनी में प्ले करेगी। ऑन दी अदर हैंड अगर हम बात करें FDI के विपरीत FPI होती है फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट। इसमें असल में मैनेजरियल रोल कुछ नहीं होता। बेसिकली यहाँ पर जो कंपनी है इसने भारत की किसी कंपनी में ऐसा मान लीजिए उसके जो हैं या तो स्टॉक्स खरीद लिए हैं या उसके बॉन्ड्स खरीद लिए हैं या फिर कोई और फाइनेंशियल एसेट है जो कि उसको पसंद आ रहा है उसमें उसने निवेश कर दिया है। तो यहाँ पर क्या होता है, यहाँ पर आपको ओनरशिप तो मिलती है लेकिन आपको मैनेजरियल रोल नहीं मिलता है। ये केवल और केवल आपको FDI में देखने को मिलता है, ठीक है। तो ये तो एक बहुत ही बड़ा फर्क है जो कि FDI और FPI में आप देख सकते हैं। सिंपल भाषा में और भी समझ सकते हैं कि बेसिकली FDI में जो इन्वेस्टमेंट है वो एक तरीके से ब्रिक एंड मोटार चीज़ों में होती है, लेकिन FPI में जो इन्वेस्टमेंट है वो सीधा-सीधा आपकी स्टॉक मार्केट में इन्वेस्टमेंट देखने को मिलती है। None of the stated areas require active management और control of the securities issuer by the investor.
आपने एक और टर्म के बारे में सुना होगा जिसको कहा जाता है FII, ठीक है। FII कुछ नहीं होता है, बेसिकली FII उनको कहा जाता है जो फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स होते हैं, और ये FIIs बेसिकली वो लोग होते हैं जो कि FPI को किसी कंट्री में लाने में हेल्प करते हैं, यानी कि FPI को फैसिलिटेट करवाने वाले जो लोग होते हैं उनको बेसिकली फॉरेन इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स कहा जाता है। जो FPI है ये इन्वेस्टमेंट है, जो FII है ये इन्वेस्टर्स होते हैं, यानी कि निवेशक होते हैं जो कि निवेश करने में हेल्प करवाते हैं। इंटरेस्टिंगली FPI को हॉट मनी भी कहा जाता है क्योंकि FPI जितनी तेज़ी से किसी कंट्री में आती है उतनी तेज़ी से ही उस कंट्री को छोड़ के जा सकती है अगर उसको लगता है कि यहाँ पर इकोनॉमिक स्टेबिलिटी नहीं है, यहाँ पर पॉलिटिकल स्टेबिलिटी नहीं है, या फिर यहाँ पर कोई बहुत ही बड़ी मुसीबत आने वाली है। फॉर एग्जाम्पल अगर बात करें, जब पिछले साल कोविड नाइन्टीन शुरू हुआ था उस टाइम पे मार्च महीने के एंड में जब भारत में लॉकडाउन को डिक्लेयर किया गया था तो बहुत सारे लोगों ने अपने पैसे को भारत में से निकाल लिया था और इसमें जो अधिकतर सेलर्स थे वो बेसिकली आपके FPIs थे और वो आपके FIIs थे, जिसके चलते हमारी स्टॉक मार्केट में बहुत ही भारी गिरावट देखने को मिली थी at the end of the month of March. उसके बाद रिकवरी धीरे-धीरे शुरू हुई थी जब अगेन FPIs और FIIs ने हमारी स्टॉक मार्केट में पैसे को निवेश करना शुरू कर दिया था। लेकिन इस साल क्या हुआ है कि हमारे लिए इनफैक्ट हमने कुछ ही दिन पहले एक वीडियो बनाई थी pathfinder के ऊपर जिसमें कि बताया गया था कि इंडिया में 2020-21 का जो वित्तीय वर्ष था उसमें हमने एक FDI में बहुत बड़ा कीर्तिमान स्थापित किया है कि we have got a record FDI despite COVID nineteen, और अब हमने वही वाला जो रिकॉर्ड है FPI के अंदर भी स्थापित कर दिया है, जहां पर कि हमने फिर से एक बार रिकॉर्ड FPI को दर्ज किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं द वीक मैगजीन ने भी इसको कवर किया और in fact one of my favourite newspapers Financial Express ने भी इसको कवर किया। India biggest recipient of FPI inflows worth rupees 2.6 lakh crore. यहाँ पर इसके अगर हम नंबर्स को तोड़ें, नंबर्स को समझें तो आपके सामने है जो इक्विटीज़ का सेगमेंट होता है, यानी कि जो आपका स्टॉक मार्केट का सेगमेंट होता है, इसमें जो कुल मिला के निवेश है वो लगभग 2.74 लाख करोड़ के आसपास का था। और हमने जो अभी तक हमारा जो हाईएस्ट इनफ्लो था वो 2012-13 में आया था और उसकी वैल्यू बहुत ही कम थी, इट वॉज 1.4 लाख करोड़। सीधा ऐसा मान लीजिए हमारा जो रिकॉर्ड है हमने सीधा दो गुना से उसको ब्रेक किया है। 2012-13 में हाईएस्ट इनफ्लो 1.4 लाख करोड़ का आया था एंड अब 2020-21 में जो हाईएस्ट इनफ्लो आया है वो 2.74 लाख करोड़ का आपके सामने आया है। इंटरेस्टिंगली ये वाला जो डेटा है असल में NSDL होता है, हमारे भारत में काम करता है, नेशनल सिक्योरिटीज़ डिपॉजिटरी लिमिटेड। ये वाला डेटा NSDL ने कुछ साल पहले ही रिलीज़ करना शुरू किया था कि एग्जैक्टली कितना डेटा FPI भारत में डाल रहे हैं, कितना निकाल रहे हैं। और जब से ये डेटा सामने आना शुरू हुआ है तब से लेकर अभी तक जो ये वाला नंबर है ये बेसिकली एक रिकॉर्ड नंबर है जो कि भारत ने यहाँ पे एस्टैब्लिश कर लिया है।
अगर इसको और डिटेल में देखें तो देखिए आपके सामने है 2.74 लाख करोड़ का जो पैसा है वो आपका आया है इक्विटीज़ में, ठीक है। ये नेट सम आपका इक्विटीज़ में आया है तो ये आपका प्लस हो जाएगा। उसके बाद जो अमाउंट निकाला गया है वो डेट के सेगमेंट में से निकाला गया है, वो कुल मिला के आपका 24,070 करोड़ के आसपास है। और जो आपके हाइब्रिड इंस्ट्रूमेंट्स हैं इसमें भी आपको इनफ्लो देखने को मिला है अप्रॉक्सीमेटली 10,238 करोड़ का। ऑल इन ऑल अगर आप देख लें तो इफेक्टिवली भारत में यहाँ पर एक नेट इनफ्लो आया है, जो कि मैंने आपको फिगर यहाँ पे दिखाई है, 2.6 लाख करोड़ की इनफ्लो हमें देखने को मिली है। अगर बात करें कि इसका मतलब क्या है तो देखिए मतलब साफ है कि इसके चलते एक चीज़ तो श्योर है कि जो इमर्जिंग इकोनॉमीज़ हैं, जो उभरती हुई इकोनॉमीज़ हैं जिसमें कि भारत भी आता है, उसके लिए बहुत ही अच्छा साइन है ये। क्योंकि अगर आप देखें पिछले जो हमारा वित्तीय वर्ष था दो हज़ार उन्नीस बीस का जो वित्तीय वर्ष था, उसमें FPIs पूरे साल में नेट सेलर थे, यानी कि उन्होंने पूरे साल में असल में भारत में से पैसा विड्रॉ किया था which was approximately equal to 27,528 crore. लेकिन इस साल इन्होंने कितना पैसा इनफ्लो किया है, 2.6 लाख करोड़। तो बहुत बड़ा डिफरेंस है, ऑलमोस्ट 10 टाइम्स का डिफरेंस है पिछले साल में। पिछले साल उन्होंने 27,000 करोड़ निकाले थे, लेकिन इस साल इन्होंने 2,60,000 करोड़ भारत के अंदर लगाए हैं, ठीक है। Between March 20 to March 2021 FPIs have been net buyers in all the months except March, April, May and September, यानी कि केवल 4 महीनों को आप छोड़ दीजिए, हर महीने में FPIs ने भारत में केवल और केवल पैसा निवेश ही किया है, उन्होंने निकाला पैसा बहुत ही कम है। अगर आप शेयर मार्केट को फॉलो करते होंगे और आप थोड़ा बहुत जानकारी रखते होंगे निफ्टी के बारे में, सेंसेक्स के बारे में, तो आपको ये भी मालूम होगा कि निफ्टी और सेंसेक्स रिकॉर्ड हाइज को टच कर चुका है, जो कि हमें इसके पहले भी कभी देखने को नहीं मिले थे। अगर ये बात करें कि कौन से कौन से क्षेत्रों को इससे फ़ायदा मिल रहा है, तो देखिए कई सारे यहाँ पे स्ट्रैटेजिक एक्सपर्ट्स हैं जो कि बता रहे हैं कि फ़िलहाल जो फ़ायदा है वो फाइनेंशियल सेक्टर को मिल रहा है, मॉर्टगेज लेंडर्स को मिल रहा है, फाइनेंशियल टेक्नोलॉजी की कंपनीज को मिल रहा है और प्राइवेट इंश्योरेंस के प्लेयर्स को भी देखने को मिल रहा है। लेकिन आगे जाकर उन्होंने ये भी कहा है कि IT के जो सेक्टर्स हैं, जो हमारे फाइनेंशियल्स के सेक्टर्स हैं, जो हमारे सीमेंट और फार्मा के सेक्टर हैं, इनमें भी काफ़ी अच्छी बढ़त देखने को मिल सकती है। यहाँ पर भी आपको काफ़ी अच्छा अर्निंग पोटेंशियल, अर्निंग विजिबिलिटी उनको दिख रही है, जो कि एफ वाई ट्वेंटी ट्वेंटी टू में हमें देखने को मिल सकती है। अगर बात करें सबसे बड़े और सबसे अहम सवाल की कि असल में इतना पैसा भारत में आया तो क्यों आया, देखिए सबसे बड़ा सवाल और इसका सबसे बड़ा जवाब यही है कि जो बड़े-बड़े देश हैं, जो कि वेस्टर्न कंट्रीज़ हैं, जो भी डेवलप्ड इकॉनमीज़ हैं, उन्होंने अपने देशों में बहुत ही बड़े-बड़े लेवल के स्टिमुलस को ऑर्डर किया है। और जब ये इतना बड़ा-बड़ा स्टिमुलस आता है तो ये जो सारे स्टिमुलस हैं ये कहीं ना कहीं भारत के अंदर पैसा इसकी वजह से आ रहा है। जो भी आपका ग्लोबल मार्केट्स में इतनी ज़्यादा लिक्विडिटी आपको देखने को मिल रही थी, वो सारी की सारी चीज़ें जो हैं कहीं ना कहीं आगे एक्यूमुलेट हो रही हैं भारत के अंदर। आपके सामने है ये चीज़, जापान ने रिसेंटली अनवेल किया था 708 बिलियन डॉलर का फ्रेश स्टिमुलस, और ये फ्रेश स्टिमुलस जस्ट अभी अभी आया था दिसंबर एंड में। इसके पहले जापान बहुत बड़ा स्टिमुलस निकाल चुका था मई के महीने में ही। सिमिलरली अगर बात करें यूएसए में तो ट्रंप प्रशासन के द्वारा भी बहुत बड़ा स्टिमुलस आया था और बाइडन प्रशासन के द्वारा तो और भी बड़ा स्टिमुलस जो कि ऑलरेडी रिलीज किया जा चुका है। अगेन बात करें यूके के बारे में तो यूके में भी 39 बिलियन डॉलर्स का ऑलरेडी एक स्टिमुलस अनाउंस किया जा चुका है। तो कहीं ना कहीं ये जो बड़े-बड़े देश हैं, ये सारे के सारे देश कहीं ना कहीं इस पैसे को भारत के अंदर लाने की कोशिश कर रहे थे, जिसकी वजह से एक बहुत ही बेहतरीन ग्रोथ हमें देखने को मिली है in the stock market, in the equity segment, और इन लोगों का पैसा भी काफ़ी तेज़ी से बढ़ रहा है। अब बात करें कि भारत में ही क्यों आया। देखिए इमर्जिंग इकोनॉमीज तो और भी हैं, राइट, लेकिन इंडिया के अंदर ही इतना ज़्यादा पैसा क्यों आया? इसमें बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर्स हैं। सबसे पहला फैक्टर ये है कि इंडिया की जो इकोनॉमिक रिकवरी है वो बाकी देशों के कंपैरिजन में काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्गर इकोनॉमिक रिकवरी देखने को मिली है as compare to other countries, और जो अर्निंग्स में ग्रोथ देखने को मिला है ये काफ़ी ज़्यादा सरप्राइजिंग देखने को मिला है, जिसकी वजह से जो दूसरी कंट्रीज़ हैं वो ज़्यादा इंटरेस्ट, ज़्यादा रुचि दिखा रही हैं भारत के अंदर। इनफैक्ट अगर आप देखें यूनेक्टाड की ये रिपोर्ट है, India's economy projected to record stronger recovery in 2021। इतना ही नहीं, जस्ट अभी परसों की बात ही है, वर्ल्ड बैंक ने भारत के जो पोटेंशियल है, भारत का जो जीडीपी का हमारा ग्रोथ करने का जो रेट है उसको भी दो गुना कर दिया है। पहले आई थिंक वो 5.4% था, अब आई थिंक वो 10.2% के आसपास उन्होंने प्रोजेक्ट किया है कि इतनी तेज़ी से भारत ग्रो कर सकता है। इसके बाद केवल इतना ही नहीं, जो भारत के अंदर लगभग 100 बिलियन डॉलर्स का इस बार एडिशन देखने को मिला है हमारे फॉरेक्स रिजर्व्स में, वो कहीं ना कहीं ये बताता है कि हमारा जो इंडियन रुपी है, हमारी जो इंडियन करेंसी है, वो काफ़ी ज़्यादा स्टेबल है, काफ़ी ज़्यादा स्टेडी है, क्योंकि हमारे पास इतना ज़्यादा फॉरेक्स रिजर्व रखा हुआ है। और ये भी एक बहुत बड़ा कॉन्फिडेंस देता है कई सारे निवेशकों को, कई सारे जो एफ I Is होते हैं कि जी हाँ, हम भारत में पैसे को पंप इन कर सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं दिसंबर की ही ये न्यूज़ है, India's forex reserve touch record high, surge by 4.5 billion dollars. केवल इतना ही नहीं, एक बहुत बड़ी जंप देखने को मिली थी हमारे स्टॉक मार्केट में जब यूएस के प्रेसिडेंशियल इलेक्शन का रिजल्ट आया था। हालांकि इसका कारण क्लियर नहीं है, ठीक है, लेकिन उस दिन की बात है, मुझे आज भी याद है, उस दिन जो भारत के कई सारे इंडियन आईटी स्टॉक्स थे, which included TCS, which included Wipro, ये सारी की सारी कंट्रीज, ये सारी की सारी कंपनी सॉरी, इन्होंने अपने जो स्टॉक प्राइसेस थे इन्होंने बहुत ही ज़्यादा एकदम से शूटअप हुए थे because of the result of the US presidential election. इसका कारण कहीं ना कहीं एच वन बी वीज़ा हो सकता है, बिकॉज ये उम्मीद थी कि बाइडन प्रशासन के आने की वजह से एच वन बी वीज़ा में काफ़ी ज़्यादा रिलैक्सेशन देखने को मिल सकती हैं और इसकी वजह से ये वाले जो स्टॉक प्राइसेस थे ये काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुके थे। तो ये सभी कारण रहे जिसकी वजह से हमारे भारत में हमें एफ पी आईज़ और एफ आई आईज़ का जो पैसा है वो इतना ज़्यादा देखने को मिला। एंड केवल इतना ही नहीं, हमने एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बड़ा कीर्तिमान भी यहाँ पे स्थापित कर दिया कि भारत में इतने ज़्यादा एफ आई आई फ्लोज देखने को हमें मिले, राइट। वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं, लेकिन जाने से पहले बताना चाहूँगा, और ये अभी जस्ट 3-4 घंटे में हमारा Unacademy कॉम्बैट लाइव जाने वाला है, 11 बजे आपको इसमें हिस्सा लेना है और इस बार हमने पॉपुलर डिमांड के बाद इस पर्टिकुलर टेस्ट को हिंदी में भी उपलब्ध करवाया है। जो लोग यहाँ पे विजेता होंगे उनको स्कॉलरशिप पूल जो कि 4 करोड़ का है इसमें से इनाम दिए जाएंगे। आपको इस चीज़ का ध्यान रखना है कि कोड आपको यूज़ करना है ANIUPSC और कोई भी कोड यूज़ नहीं करना। इसी कोड के माध्यम से आप इस पर्टिकुलर कॉम्बैट को क्रैक कर सकते हैं और अनलॉक कर सकते हैं। इसके अलावा आपकी UPSC की तैयारी को आसान करने के लिए Unacademy आपके लिए दो तरह के कोर्सेज लेकर आया है। एक है प्लस कोर्स, दूसरा है आइकॉनिक कोर्स। और दोनों कोर्सेज में ही यदि आपको 10% का डिस्काउंट अवेलेबल करवाना है तो अगेन ये वाले कोड का इस्तेमाल कीजिए, that is ANIUPSC। और इसके माध्यम से अगर आप मान लीजिए एक साल के कोर्स को परचेज करना चाहते हैं तो 49,500 की जगह आपको केवल और केवल 44,500 रुपीज़ पे करने होंगे। सिमिलरली यहाँ पर भी अगर आप 74,500 का कोर्स परचेज करना चाहते हैं तो आपको केवल 67,000 ही पे करने होंगे अगर आप ANIUPSC कोड का इस्तेमाल करते हैं तो। इसके अलावा ऑप्शनल को भी कंबाइन कर सकते हैं, वहाँ पर भी आपको ANIUPSC कोड के माध्यम से 10% डिस्काउंट मिल सकता है और ऑल्सो अन्य एग्जाम्स के लिए भी आप 10% डिस्काउंट ले सकते हैं इस कोड की मदद से। इसी के साथ आपसे लेता हूँ विदा। Thank you for listening, stay tuned and stay safe.